जोहार मद्यप्रदेश, राम राम, सेवा जोहार, मोर सगा जनजाती बहन भाई, ला स्वागत जोहार करता हूँ हूँ तमारो सुवागत करूँ, तमाम साम कि कमचो, माल्थन आप सबान सो मिलन, बड़ी खुशी हुई राह लिया है, आप सबान थन, फिर सी राम राम, मद्यप्रदेश के राजपाल, स्री मंगुबाई पटेल, जिनों ने अपना पूरा जीवन आदिवाशियों के कल्यान के लिए खपा दिया, वे जीवन भर आदिवाशियों के जीवन के लिए सामाजिक संगठन के रुपे, सरकार में मंत्री के रुपे, एक समर्पित आदिवाशियों के सेवक के रुप में रहे, और मुझे गर्व है कि मद्द्र प्रदेश के पहले आदिवाशियों के गवर्नर इसका सम्मान स्री मंगू भाई पटेल के खाते में जाता है, मन्द्पर विराजमान, मद्द्र प्रदेश के मुख मंत्री, स्रिमान सिवराश्थी चवान जी, केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी, नरेंद्र सी तोमर जी, जोतिरादित्य सिंधिया जी, विरेंद्र कुमार जी, प्रलाद पटेल जी, फगन सींग कुलस्ते जी, एल मुर्गन जी, एमपी सरकार के मंत्री गर्ण, सांसत के मेरे सहयोगी सांसत गर्ण, विधायक गर्ण, और मद्द्र प्रदेश के कौने कौने से हम सभी को आशिरवाद देने आए, जन जाती समाज के मेरे प्यारे भाई और बेहनों, आप सभी को बगवान बिर्सा मुंडा के जन्म दिन पर बहुत बहुत शुप कामनाए, आज का दिन, पूरे देश के लिए, पूरे जन जाती समाज के लिए, बहुत बड़ा दिन है, आज भारत अपना पहला जन जाती गवरव दिवस मना रहा है, आजादी के बाद देश में पहली बार इतने बड़े पहमाने पर पूरे देश के जन जाती समाज की, कला, संस्कृती, स्वतंत्रता अंदोलन और राष्ट निर्मान में उनके योगदान को गवरव के साथ याद किया जा रहा है, उन्हें उन्हें सम्मान दिया जा रहा है, आजादी के अमुरत महोसव में इस नए संकल्प के लिए मैं पूरे देश को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, मैं आज यहाँ मध्यप्रदेश के जनजातिय समाज का आभार भी व्यक्त करता हूँ, बिने अनेक वर्षों में निरंतर हमें आपका असने आपका विश्वास मिला है, इसने हर पल और मजबुत होता जा रहा है, आपका यही प्यार हमें आपकी सेवा के लिए दिन रात एक करने के लिए प्रिर्णा देता है, उर्जा देता है, साथियों, इसी सेवा बाव से ही आज आदिवासी समाज के लिए शिवराज जी की सरकार ने, कई बड़ी योजनाओं का शुबारम किया है, और आज जब कारकम के प्रारम में मेरे आदिवासी जनजातिय समू के सभी लोग, अलग-अलग मंच पर, गीत के साथ, धून के साथ, अपनी भावनाएं प्रगट कर रहे थे, मैंने प्रयास किया उन गीतों को समझने के लिए, क्योंकि मेरा यह अनुभव रहा है, कि जीवन का एक महत्वपन कालखन मैंने आदिवासी के बीच में बिताया है, और मैंने देखा है कि उनकी हर बात में कोई ने कोई तत्व ज्यान होता है, परपज अफ लाइफ आदिवासी अपने नाजगान में, अपने गीतों में, अपनी परंपराओं में बख्खुभी प्रस्तूत करते हैं, और इसलिए आज के इस गीत के प्रती मेरा ध्यान जाना बहुत स्वाभाविक था, और मैंने जब गीत के शब्दों को बारी की से देखा, तो मैं गीत को तो नहीं दोरा रहा हूँ, लेकिन आपने जो कहा, शायद देख धर के लोगों को, आपका एक एक शब्द, जीवन जीने का कारण, जीवन जीने का इरादा, जीवन जीने के हेतों, बखुबी प्रस्तूत करता है, आपने अपने नुर्त्य के द्वारा, अपने गीत के द्वारा, आज प्रस्तूत किया, शरीर चार दीनों का है, अन्त में मिट्टी में मिल जाएगा, खाना पीना खुब किया, बगवान का नाम भुलाया, देखिए यह आदिवासी हमें क्या कह रहे हैं जी, सच पुच में बे सिक्षी थै कि हमें भी सिक्षा बाकी है, आगे कहते हैं, मोज मस्ती में उमर बिता दी, जीवन सफल नहीं किया, अपने जीवन में लड़ाई जगडा खूप किया, गर में उत्पाद भी खूप किया, जब अंत समय आया, तो मन में पच्छताना व्यर्थ है, धर्ती, खेत, खलियान किसी के नहीं है, देखिए आदिवासी मुझे क्या समझा रहा है, धर्ती, खेत, खलियान किसी के नहीं है, अपने मन में गुमान करना व्यर्थ है, ये धन, दौलत, कोई काम के नहीं है, इसे यहीं छोड़ के जाना है, आप देखिए, इस संगीत में, इस नुरुत्य में, जो शब्द कहे गए हैं, वो जीवन का उत्तम तत्वग्यान, जंगलों में जिंदिगी गुजारने वाले, मेरे आदिवासी भाई बहनों ने आत्मसात किया हो, इससे बड़ी किसी देश की ताकत क्या हो सकती है, इससे बड़ी किसी देश की विरासत क्या हो सकती है, इससे बड़ी देश की पूंजी क्या हो सकती है, साथियों इसी सेवा भाव से ही आज आदिवासी समाज के लिए सिर्वराज जी की सरकार ने कई बड़ी योजनाओं का शुभारम किया है राशम आपके ग्राम योजना हो या फिर मद्दपदेश सिकल सेल मिशन हो ये दोनों का एरकम आदिवासी समाज में स्वास्थ और पोश्चन को बहतर बनाने में अहें भूमिका नभाएंगे मुझे इसका भी संतोष है कि प्रदान मंत्री गरीब कर लियान अन्य योजना के तहत मुक्त रासन मिलने से कोरोना कान में गरीब आदिवासी परिवारों को इतनी बड़ी मदद मिली अब जब गाओं में आपके घर के पास सस्ता रासन पहुचेगा तो आपका समय भी बचेगा और अतिरित खर्च से भी मुक्ती मिलेगी आईश्मान भारती ओजना से पहले ही अनेग बिमारियों का मुप्त इलाज आदिवासी समाज को मिल रहा है देश के गरीबों को मिल रहा है मुझे खुसी है कि मद्ध देश में जनजातिय परिवारों में तेजी से मुप्त टीका करण भी हो रहा है दुनिया के पड़ी लिखे देशों में भी टीका करण को लेकर के सवालिया निशान लगाने की खबरे आती हैं लेकिन मेरा आदिवासी भाई बहन टीका करण के महत्व को समझता भी है स्विकारता भी है और देश को बचाने में अपनी भूमी का अदा कर रहा है इससे बड़ी समस्दारी क्या होती है सो साल की सबसे बड़ी महामारी से सारी दुनिया लड़ रही है सबसे बड़ी महामारी से निपटने के लिए जन जातिय समाज के सभी साथियों का वैक्सिनेशन के लिए आगे बढ़कर आना सच मुझ में यह अपने आप में गवरवपूर्ण गटना है पड़े लिखे शहरों में रहने वाले लोगों ने मेरे इन आदिवासी भाईयों से बहुत कुछ सिखने जैसा है साथियों आज यहां बोपाल आने से पहले मुझे रांची में जार्खन बगवान बिरसा मुंडा स्वतंत्रता सेनानी मुजियम का लोकारपन करने का सौभाग्य मिला है आजहां जी की लड़ाई में जन जातिय नायक नाईकाओं की वीर गाथाओं को देश के सामने लाना उसे नई पिड़ी से परिचित कराना हमारा कर्तब्य है गुलामी के कालखंड में विदेशी सांसन के खिलाप खासी गारो अंदोलन मीजो अंदोलन कोल अंदोलन समेत कई संगराम हुए गौन महारानी वीर दुर्गावती का शार्य हो या फिर रानी कमलापती का बलिदान देश इन्हें भूल नहीं सकता वीर महाराना प्रताप के संगर्ष की कलपना उन बहदूर भीलों के बिना नहीं की जा सकती जिनोंने कंदे से कंधा मिला कर राना प्रताप के साथ लड़ाई के मैदान में अपने आप को बली चला दिया था हम सभी इनके रूनी है हम सभी इस रून को कभी चुना चुका नहीं सकते लेकिन अपनी इस विरासत को संजो कर उसे उचीत स्थान देकर अपना दाईत्व जरूर निभा सकते हैं भाई और बहनों आज जब मैं आप से अपनी विरासत को संजोने की बात कर रहा हूं तो देश के प्रख्यात इत्यहासकार शीव शाहिर बाबा साब पुरंदरे जी को भी याद करूंगा आज ही सुबह पता चला वे हमें छोड़ करके चले गए उनका देहावसान हुआ है पद्म विभुशन बाबा साब पुरंदरे जी ने छत्रपती सिवाजी महाराज के जीवन को उनके इतिहास को सामान ने जन तक पहुँचाने में जो योगदान दिया है वो अमुल्य है यहां की सरकार ने उन्हें काली दास पुरसकार भी दिया था छत्रपती सिवाजी महाराज के जिन आदर्शों को बाबा साब पुरंदरे जी ने देश के सामने रखा वादर्श हमें निरंतर प्रेना देते रहेंगे मैं बाबा साब पुरंदरे जी को अपनी भाव विरी स्रदान ली देता हूँ साथियों अजब हम राष्ट्रिय मंचों से राष्ट निर्माण में जन जातिय समाज के योगदान की चर्चा करते हैं तो कुछ लोगों को जरा हरानी होती है ऐसे लोगों को विश्वास ही नहीं होता कि जन जातिय समाज का भारत की संस्कृति को मजबूत करने में कितना बड़ा योगदान रहा है इसकी वज़ए ये है कि जन जातिय समाज के योगदान के बारे में या तो देश को बताया ही नहीं गया अंद्रे में रखने की बरपुर कोशिस की गई और अगर बताया भी गया तो बहुती सीमित दायरे में जानकारी दी गई ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आजादी के बाद दसकों तक जिनोंने देश में सरकार चलाई उन्होंने अपनी स्वार्द भरी राज़िती को ही प्रात्विक्ता दी देश की आबादी का करीब करीब 10% होने के बावजुद दसकों तक जन जातिय समाच को उनकी संस्कृति उनके सामर्थ को पुरी तरह नजर अंदाज कर दिया गया आदिवाचियों का दुख, उनकी तकलीफ, बच्चों की सिक्षा, आदिवाचियों का स्वास, उन लोगों के लिए कोई माइने नहीं रखता था साथियों, बारत की संस्कृतिक यात्रा में जन जातिय समाच का योगदान अटूट रहा है आप ही बताईए, जन जातिय समाच के योगदान के बिना, क्या प्रबुराम के जीवन में सफलताओं की कलपना की जा सकती हैं, बिल्कुल नहीं बनवाचियों के साथ बिताए समय ने, एगराज कुमार को मर्यादा पुरसोतम राम बनाने में अहम योगदान दिया है बनवास के उसी कालखन में प्रबुराम ने बनवासी समाच की परंपरा, रिती रिवाच, रहन सहन के तौर तरीके जीवन के हर पहलू से प्रेरना पाई थी साथियों, आदिवासी समाज को उचीत महत्व ना देकर, प्रात्फिक्ता ना देकर, पहले की सरकारों ने जो अप्रात किया है, उस पर लगातार बोला जाना आवश्चत है, हर मंच पे चर्चा होना जरूरी है, जब दसकों पहले मैंने गुजरात पे अपने सारवजनी जीवन की शुरुवात की थी, तबी से मैं देखता आया हूं कि कैसे देश में कुछ राजनीतिक दलों ने सुख सुविदा और विकास के हर संसादन से आदिवासी समाज को चित रखा, अभाव बनाए रखते हुए, चुनाओ के दोरान उनी अभावा की पूर्ति के नाम पर बार बार बोट मांगे गए, सत्ता पाई गई, लेकिन जन जातिय समुदाय के लिए, जो करना चाहिए था, जितना करना चाहिए था, और जब करना चाहिए था, ये कम कर पाए, असहाय छोड़ दिया समाज को, गुजरात का मुख मंत्री बनने के बाद, मैंने वहाँ पर जन जातिय समाज में स्थीतियों को बदलने के लिए, बहुत सारे फ्यान शुरू किये थे, जब देश ने मुझे, दोहजर चौदा में, आप सब देश वाच्यों की का मोका दिया, तो मैंने जन जातिय समुदाय के हितों को, अपनी सर्वोच चप्रास्फिकता में रखा, भाई और बेनों, आज सही माइने में, आदिवासी समाज के हर साथी को, देश के विकास में उचित हिस्सेदारी और भागिदारी दी जा रही है, और चाहे, गरीबों के गर हो, सौचाले हो, मुक्त बिजली और गैस कनेक्शन हो, स्कूल हो, सडक्त हो, मुक्त इलाज हो, ये सब कुछ, जिस गती से देश के बागी हिस्से से हो रहा है, उसी गती से आदिवासी छेत्रों में भी हो रहा है, बागी देश के किसानों के बैंक खाते में, अगर हजारों करोर रुपिय सीधे पहुँच रहे हैं, तो आदिवासी छेत्रों के किसानों को भी उसी समय मिल रहे हैं, आज अगर देश के करोडों करोड परिवारों को शुद्ध पीने का पानी पाइप से गर-गर पहुचाया जा रहा है, तो ये उसी इच्छा शक्ति के साथ उतनी ही स्पिड से आदिवासी परिवारों तक भी पहुचाने का काम तेज गती से चल रहा है, वरना इतने वर्षों तक जन जातिये ख्षेत्रों की बेहन बेटियों को पानी के लिए कितना परिशान होना पड़ता था, मुझसे ज़्यादा आप लोग इसको भली बाती जानते हैं, मुझे खुशी है कि जल जीवन मिशन के तहट मद्दप्देश के ग्रामिरी लाकों में तीस लाग परिवारों को अब नल से जल मिलना शुरू हो गया है, और इसमें भी ज्यादातर हमारे आदिवासी इलाकों के हैं, साथियों, जन जातीय विकास के बारे में बात करते हुए एक बात और कही जाती थी, कहा जाता था, जन जातीय ट्षेत्र भोगोलिल्प से बहुत कठीन होते हैं, कहा जाता था कि वहाँ सुविदाएं पहुचाना मुश्कील होता है ये सारा बहाना काम न करने के बहाने थे यही बहाना करके जन जाती है समाज में सुविदाओं को कभी प्रात्फिकता नहीं दी गई उन्हें अपने भाग्ये पर छोड़ दिया गया साथियों ऐसे ही राजनिती ऐसी ही सोच के कारण आदिवासी बहुलेवाले जिले विकास की बुनियादी सुविदाओं से भी वंचित रहे गए अब कहां तो इनके विकास के लिए कोशित होनी चाहिए थी लेकिन इन जिलों पर पिछड़े होने का एक टैग लगा दिया गया बाई और बैनों कोई राज कोई जीला कोई व्यक्ति कोई समाज विकास की दोड़ में पीछे नहीं रहना चाहिए हर व्यक्ति हर समाच आकांची होता है उसके सपने होते हैं सालों साल वंचीत रखे गए इनी सपनों इनी आकांचों को उडान देने की कोशित आज हमारी सरकार की प्राथ्भ्ता है आपके आजसिरवात से आज उन सो सधिक जिलो में विकास की आकांचों को पूरा किया जा रहा है आज जितनी भी इकलने अनकारी योद्नाए केंद्र सरकार बना रही है उनमें आदिवासी समाज बहुल्य आकांची जिलों को प्राथफिक्ता दी जा रही है आकांची जिले या पिर ऐसे जिले जहास्पतारों का भाव है वहां डेड़ सो से अधिक मेडिकल कॉलेज स्विक्रत किये जा चुके है जाधियों देश का जन जाती एक शेत्र समसाधनों के रूपे संपदा के मामले में हमेशा समरद्ज रहा है लेकिन जो पहले सरकार में रहे वो इन शेत्रों के दोहन की नीती पर चले हम इन शेत्रों के सामर्त के सही इस्तेमाल की नीती पर चल रहे है आज जिस जिले में जो भी प्राकृतिक संपुदा राज के विकास के लिए निकलती है उसका एक हिस्सा उसी जिले के विकास में लगाया जा रहा है दिस्ट्रीक मिनरल फंड के तहट राज्यों को करीब करीब पच्चास हजार करोर रुपिय मिले है जो उसी खेत्र के लिए खर्च करने है आज आपकी संपुदा आपके ही काम आ रही है आपके बच्चों के काम आ रही है अब तो खनन से जुड़ी जीतियों में भी हमने ऐसे बदलाव किये हैं जिससे जन जातिये खेत्रों में ही रोजगार की व्यापक संभावनाय बने भाई और बहनों आजादी का ये अमरित काल आत्म निर्भर भारत के निर्मान का काल है भारत की आत्म निर्भरता जन जातिये भागिदारी के बिना संभव नहीं है आपने देखा होगा अभी हाल में पद्म पुरसकार दिये गए है जन जातिये समाज से आने वाले साथी जब राष्ट पती भवन पहुँचे पैर में जूते भी नहीं थे सारी दुनिया देखकर के दंग रह गई है रान रह गई आदिवासी और ग्रामीन समाज में काम करने वाले ये देश के असली हीरो है असली हीरो है यहीं तो हमारे डाइमन है यहीं तो हमारे हीरे है भाई और बहनों जन जातिये समाज में प्रतिभा की कमी कभी कोई कमी नहीं रही है लेकिन दुर्भागे से पहले की सरकारों में आदिवासी समाज को अवसर देने के लिए जो जरूरी राजनिती की इच्छा शक्ती चाहिए ना कुछ नहीं था बहुत कम थी श्रजन आदिवासी प्रंपरा का हिस्सा है मैं अभी आने से पहले सभी आदिवासी समाज की बेहनों के द्वारा जो निर्मान कारिय हुआ है वो देख करके मैं सच मुझ में पड़े मन को आनंद होता था है इनकी उंगलियों में इनके पास क्या थाकत है स्रजन आदिवासी प्रंपरा का हिस्सा है लेकिन आदिवासी स्रजन को बाजार से नहीं जोडा गया आप कल्पने कर सकते हैं बास की खेती जैसी छोटी और सामाने से चीज को कानूनों के मकरजाल में फसा कर रगगा गया था क्या हमारे जन जाती है भायों बैनों के यह हक नहीं था कि वो बास की खेती कर बास खेती करकर के बेच करके उसे पैसा कमा सके हमने वन कानूनों में बढ़लाव कर इस सोच को ही बदल दिया साथियों दसकों से जिस समाज को उसकी छोटी छोटी आवश्यक्ताओं की पूर्ति के लिए लंबा इंतजार करवाया गया उसकी अपेख्षा की गई उपेख्षा की गई अब उसको आत्म निर्भर बनाने के लिए निरंतर प्रयास किया जा रहा है लकड़ी और पत्थर की कलाकारी तो आदिवासी समाज सदियों से कर रहा है लेकिन अब उनके बनाए उत्पादों को नया मार्केट उपलब्द कराया जा रहा है ट्राइफेड पोर्टल के माध्यम से जनजातिय कलाकारों के उत्पाद देश और दुनिया के बाजारों में ऑनलाइन भी बिक रहे हैं जिस मोटे अनाज को कभी दोयम नजर से देखा जाता था वो भी आज भारत का ब्रांड बन रहा है साथियों वंधन योजना हो वनोपच को MSP के दायरे में लाना हो या बेहनों की संगटन सक्दी को नई उर्जा देना ये जनजातिय क्षेत्रों में अभुद्पुर्व आउसर पैदा कर रहे हैं पहले की सरकारें सिरफ आठ दस वन उपजों पर MSP दिया करती थी आज हमारी सरकार करीब करीब नब्बे नब्बे वन उपजों पर MSP दे रही हैं कहां नव दस और कहां नब्बे हमने पचीसों से अधिक वन दन विकास केंद्रों को 37,000 से अधिक वन दन सेल्फ हिल्फ ग्रुपों से जोड़ा गया है इन से आज लगबग साड़े साथ लाख साथ ही जुड़े हैं उनको रोजगार और स्वर रोजगार मिल रहा है हमारी सरकार ने जंगल की जमीन को लेकर भी पूरी सम्वेदन जिल्ता के साथ कदम उठाए हैं राज्यों में लगबग 20 लाख जमीन के पट्टे देकर हमने लाखों जन जातिय साथियों की बहुत बड़ी चिंता दूर की है बाई और बेनों हमारी सरकार आदिवासी युवाओं की शिक्षा और काउसल पर विशेश बल दे रही है एक लब्वे मॉडल रेसिडेंशल स्कूल आज जातिय शेत्रों में शिक्षा की नई जोती जागरत कर रही है आज मुझे यहाँ 50 एक लब्वे मॉडल रेसिडेंशल स्कूलों के सिला नियास का अउसर मिला है हमारा लक्ष देज भर में ऐसे लगभग साड़े 700 स्कूल खोलने का है इन मैंसे अने को एक लब्वे स्कूल आल्रेडी शुरू हो चुके है साथ साल पहले हर छात्र पर सरकार लगभग 40,000 रुपे खच करती थी वो आज बढ़कर एक लाख रुपे से अधिक हो चुका है इससे जन जातिय चात्र चात्राओं को और अधिक सुविदा मिल रही है केंद्र सरकार हर साल लगभग 30,000 लाग जन जातिय युवाओं को स्कूलर्जिप भी दे रही है जन जातिय युवाओं को उच्च सिक्षा और रिसर्ट से जोडने के लिए भी अभुत्पुर्व काम किया जा रहा है आज जाति के बाद जहां सिर्फ 18 ट्राइबल रिसर्ट इंस्टिजूट बने वहीं सिर्फ साथ साल में नए नव नव नए संस्थान ठापित किये जा चुके है साथियों जन जातिय समाज के बच्चों को एक बहुत बड़ी दिक्कत पढ़ाई के समय बाशा की भी होती थी अम नई राश्ट्रिय सिक्षानीती में स्थानी भाता में पढ़ाई पर बहुत जोड दिया गया है इसका भी लाब हमारे जन जातिय समाज के बच्चों को मिलना तय है भाई और बहनों जन जातिय समाज का प्रयास सबका प्रयास यही आजादी के अमृत्काल में बुलंद भारत के निर्माण की उर्जा है जन जातिय समाज के आत्म सम्मान के लिए आत्म विश्वात के लिए अधिकार के लिए हम दिन रात महनत करेंगे आज जन जातिय गवरव दिवास पर हम इस संकल्प को फिर दोरा रहे हैं और ये जन जातिय गवरव दिवास जैसे हम गांधी जैनती मनाते हैं जैसे हम सरदार प्टेल की जैनती मनाते हैं जैसे हम बाबा सा बाब मेरकर की जैनती मनाते हैं वैसे ही भगवान बिर्साम मुंडा की ये 15 नवेंबर की येंती हर वर्ष जन जातिय गवरोग दिवस के रुपे पुरे देश में मनाई जाएगी एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुप कामना है मेरे साथ दोनों हाथ उपर करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की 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 भारत माता